हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरसीबी वर्सेस सनराइज हैदराबाद के बीच में जो नेक्स्ट ipl का मैच खेला जाएगा। तो ये मुकाबला खेला जाएगा ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई में, जहां पे एक हाई बैटिंग वेन्यू माना जाता है और आपने देखा भी है रन्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। हालांकि पिछले पाँच मैचेस में मैं आपको बता दूँ स्पिन को भी यहाँ पे काफ़ी मदद मिलने लगी है, तो स्पिनर्स भी इक्वली इंपॉर्टेंट हो गए जितने फास्ट बॉलर्स यानी कि पेसर्स होंगे। सो आगे हम देख लेते हैं क्या कुछ जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे प्लेयर्स। यहाँ पे अगर हम बात करें जो प्लेयर्स पहले यहाँ पे खेल चुके हैं उसमें राहुल त्रिपाठी, मरक्रम, विलियमसन जैसे प्लेयर आते हैं, जिसमें राहुल त्रिपाठी और मरक्रम ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे पहले दिया हुआ है। और बॉलर्स में बात करें तो नटराजन यहाँ पे एक बार तीन विकेट ले जा चुके हैं और इसके अलावा उमरान मलिक को भी यहाँ पर दो विकेटें मिली थी। तो ये दोनों ही बॉलर जो है उमरान मलिक, नटराजन, इनका परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे पहले अच्छा आ चुका है और बैटर्स में त्रिपाठी और मरक्रम अच्छा कर चुके हैं। इसके बाद हम टीम हिस्ट्री की बात करें तो देखिए आरसीबी का जो रिकॉर्ड है ipl में वो अड़तालीस परसेंट विनिंग रेट का रहता है और सनराइज हैदराबाद का पचास परसेंट रहता है। ऑन पेपर आरसीबी थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे समझ में आ रही है। यहाँ पे अगर हम venue स्टेट्स की बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पे सिर्फ एक मुकाबला खेला गया जिसमें एक सौ छियासठ का स्कोर यहाँ पे हुआ था और डोमेस्टिक लेवल पे एक सौ नब्बे एक एवरेज स्कोर यहाँ पे माना जाता है। दिल्ली कैपिटल्स का दो सौ पंद्रह यहाँ पे हाईएस्ट टोटल दर्ज है और मैक्सिमम टाइम स्कोरिंग एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे या उससे अबव होती है। तो यहाँ पे एक हाई स्कोरिंग वेन्यू मान के ही आपको टीम बनानी होगी, स्कोर यहाँ पे अच्छा खासा बनता है। टॉप फाइव हाईएस्ट स्कोर्स भी आप यहाँ पे देख सकते हैं जो इस साल यहाँ पे बन चुके हैं। और इसके अलावा बात करें last matches at this venue, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, इसलिए इसको बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि रन्स कितने बने। जैसे कि आप देख रहे हैं आखिरी मैच थोड़ा सा लो स्कोरिंग हुआ था, उसके पहले दो सौ स्कोर हुआ था, उसके पहले एक सौ नब्बे स्कोर हुआ, उसके पहले एक सौ पचहत्तर स्कोर हुआ, उसके पहले दो सौ प्लस स्कोर हुआ। मैक्सिमम टाइम स्कोरिंग जो है वो एक सौ सेवेंटी से अबव देखने को हमें मिली है पाँच में से चार मैचेस में। अगर हम स्पिन वर्सेस पेस का रिकॉर्ड देखें तो लास्ट मैच में स्पिन को सात विकेट और पेस को मात्र तीन विकेट मिले थे। उसके पहले देखें तो स्पिन को आठ विकेट, पेस को छः विकेट, यहाँ पे स्पिन को दो विकेट, पेस को नौ विकेट, स्पिन को एक विकेट, पेस यानी कि तेज गेंदबाजी को दस विकेट, स्पिन को आठ विकेट और फास्ट बॉलर्स को सात विकेट। तो इस टाइप से आप समझ सकते हैं कि पाँच में से अगर हम देखें तो तीन मुकाबलों में स्पिनर्स ने अच्छा किया है, तो स्पिनर्स भी यहाँ पे अब गेम में आना शुरू हो गए हैं और स्कोरिंग वन सेवेंटी अबव जा रही है। इसके बाद रिसेंट फॉर्म की बात करें दोनों टीमों की और पॉइंट्स टेबल की, तो इसमें आप देख सकते हैं आरसीबी अपने पाँच में से चार मैचेस जीती है और एसआरएच अपने पाँच में से चार मैचेस जीती है। आरसीबी और सनराइज हैदराबाद के आखिरी पाँच पाँच मैच की परफॉर्मेंस भी यहाँ पे मेंशन मैंने कर रखे हैं और पॉइंट्स टेबल में टीमों ने क्या कर रखा है वो भी आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है। आरसीबी सात में से पाँच मैचेस जीती, एसआरएच छः में से चार मैचेस जीती है। हेड टू हेड रिकॉर्ड में देखें तो दोनों टीमों ने आपस में उन्नीस मैचेस खेले, सनराइज हैदराबाद ग्यारह जीती और आरसीबी आठ जीती। बैटिंग फर्स्ट करते हुए एसआरएच ज़्यादा मैचेस जीती है, बैटिंग सेकंड करते हुए एसआरएच का रिकॉर्ड थोड़ा सा बेटर है, बट इस साल जो टीम है वो आरसीबी की भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। लास्ट पांच हेड टू हेड मुकाबलों में एसआरएच ने तीन जीते और आरसीबी ने दो मैचेस को जीता है। आगे चलते हैं और बात करते हैं last five head to head matches, यानी आमने सामने जब टीमें खेलती हैं, यानी आरसीबी एसआरएच जब आमने सामने आती हैं तब कैसा परफॉर्म करती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ स्कोरिंग वगैरह जो इन्होंने टीमों ने बनाई। मैक्सिमम टाइम स्कोरिंग इनके बीच में थोड़ी सी लो रहती है, वन फोर्टी, वन फिफ्टी तक देखी गई आखिरी पाँच मैचेस में। तो इन टीमों के बीच में स्कोरिंग थोड़ी सी लो चलती है और मैक्सिमम मैचेस यहाँ पे एसआरएच ने जीते हैं। दो हज़ार इक्कीस में एक एसआरएच ने मैच जीता, एक आरसीबी ने, 2020 में एक एसआरएच ने और एक दोनों ही एसआरएच ने जीते और 2020 में एक आरसीबी ने जीता। 2020 में इनके बीच में तीन मैचेस हुए थे जिसमें एसआरएच ने दो जीते थे और आरसीबी ने एक जीता था। इसके बाद बात करते हैं प्लेयर बैटल की। कुछ प्लेयर बैटल जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, Virat Kohli versus SRH bowler, कौन से वो बॉलर हैं जो विराट कोहली को ट्रबल करते हैं, तो उसमें आते हैं श्रेयस गोपाल, 39 बॉल्स में तीन बार जो विराट कोहली का विकेट ले चुके। इसके बाद भुवनेश्वर कुमार भी तीन बार विकेट ले चुके हैं विराट कोहली का, और इसके अलावा नटराजन और त्यागी ने भी एक एक बार विराट कोहली का विकेट निकाला हुआ है। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें तो देखिए ये भी सीन अबाउट के सामने थोड़ा सा फंसते हैं, भुवनेश्वर के सामने भी ग्लेन मैक्सवेल थोड़ा सा फंसते हैं और नटराजन के सामने ठीक खेलते हैं। दिनेश कार्तिक की बात करें तो भुवनेश्वर इनका सिर्फ एक बार विकेट ले पाए छप्पन गेंदों में, तो यहाँ पे काफ़ी पिटाई भी करी दिनेश कार्तिक ने भुवनेश्वर कुमार की। और इसके अलावा देखें तो गोपाल की भी काफ़ी पिटाई करी, नटराजन की भी काफ़ी पिटाई करी और सुंदर की भी पिटाई करी, सुंदर कोई विकेट नहीं दिया। तो फॉर्म बहुत अच्छा है दिनेश कार्तिक का, बस बैटिंग पोजीशन थोड़ा सा ज़्यादा डाउन हो जाता है। फाफ डुप्लेसिस की वहीं हम बात करें तो इनका आप देख सकते हैं भुवनेश्वर के सामने रिकॉर्ड अच्छा है, बयालीस गेंदों में तिरपन रन है और सिर्फ एक बार अपना विकेट दिया। सुचित इनका एक बार विकेट ले जा चुके हैं और गोपाल इनका विकेट नहीं ले जा चुके हैं। तो ये हो गई बात कुछ प्लेयर बैटल्स की। कुछ और प्लेयर बैटल्स देख लेते हैं आरसीबी बॉलर्स के खिलाफ जो है आर त्रिपाठी का देख लीजिए, सिराज जो है आर त्रिपाठी का दो बार विकेट ले जा चुके हैं, करण शर्मा एक बार विकेट इनका ले जा चुके हैं और सिद्धार्थ कौल की पिटाई करी है त्रिपाठी ने। बैटिंग सेक्शन से देखें तो यहाँ पे विलियमसन जो है एसआरएच की जो बल्लेबाज हैं ओपनिंग बैट्समैन, सिराज के सामने एक बार इन्होंने अपना विकेट दिया है, करण शर्मा को दो बार विकेट दिया है, हर्षल इनका एक बार विकेट ले जा चुके हैं, बाकी लोमरार, अहमद और मैक्सवेल इनका विकेट नहीं ले जा चुके हैं। इसके बाद बात करते हैं अभिषेक शर्मा वर्सेस सिराज, जिसमें सिराज की काफ़ी पिटाई करी अभिषेक शर्मा ने। वॉशिंगटन सुंदर अगर फिट होते तो इस मैच को खेल सकते हैं। सुंदर वर्सेस मैक्सवेल देखें तो उसमें भी देखिए मैक्सवेल जो है पंद्रह गेंदों में अठारह रन पिटवाए और इनका विकेट नहीं ले पाए। इसके बाद करण शर्मा पराग पीर गर्ग का एक बार, प्रियम गर्ग का एक बार विकेट ले चुके हैं। अबुल समाद की बात करें तो हेजलवुड इनका अबुल समाद का एक बार विकेट ले चुके हैं। और मरकम की बात करें तो मरकम सिराज के सामने जो है वो ठीक ठाक खेले, हालांकि चार ही बॉल फेस करी, ज़्यादा नहीं करी। अच्छा, इनका मैं एक स्टैट लिखना भूल गया, हसरंगा के खिलाफ जो है ईडन मरकम अपना एक बार विकेट दे जा चुके हैं। इसके बाद आगे चलते हैं और बात करते हैं आरसीबी की टीम की। आरसीबी क्या टीम इस मैच में रहने वाली है, तो देखिए यहाँ पे फाफ डुप्लेसी जो है ये ओपन करेंगे अनुज रावत के साथ। रावत देखिए जो ये अच्छा नहीं खेल रहे हैं, हालांकि डुप्लेसी ने बहुत बढ़िया बढ़िया स्कोर इस साल लगाए, तो ओपनिंग प्लेयर थोड़ा सा मुझे कमजोर लग रहा है आरसीबी का। अगर इनकी जगह पे विराट कोहली ओपन कर जाए और नंबर तीन पे लोमरार खेल जाए या नंबर चार पे लोमरार खेल जाए तो बहुत अच्छा टीम के लिए हो सकता है, क्योंकि लोमरार भी इनके पास ऑप्शन में है और अनुज, अनुज रावत का परफॉर्मेंस मुझे अच्छा पर्सनली बिल्कुल भी नहीं लगा। यहाँ से टीम थोड़ी सी वीक हो जाती है। वहीं डुप्लेसी और विराट कोहली फिर भी बेटर कर सकते हैं, हालांकि इस साल तो विराट कोहली ने भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया, बट फिर भी काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है। फिर मैक्सवेल आते हैं जो अच्छे खासे फॉर्म में दिख रहे हैं, और इसके बाद तो फिर इनकी बैटिंग काफ़ी ज़्यादा डेप्थ तक है, जिसमें आपको आखिरी अगर आप देखें तो वनिदु हसरंग, हसरंगा तक इनकी बैटिंग जाती है। तो यहाँ पे प्रभु देसाई जो है, फिर इसके बाद शहबाज अहमद जो हैं, और इसके बाद यहाँ पे दिनेश कार्तिक हैं, सबके सब बैटिंग कर लेते हैं, हर्षल पटेल और इवन वनिंदु हसरंगा तक। तो इनकी बैटिंग में जो है वो डेप्थ काफ़ी ज़्यादा है, जिसके चलते ये बड़े से बड़ा स्कोर बना सकते हैं। तो इनको ये इशू नहीं है कि शुरुआत के एक दो विकेट गिर गए तो ये हार जाएंगे। अगर इनकी तीन या चार विकेट भी गिर जाते तब भी इनके पास बहुत ज़्यादा बैटिंग है। और जिसमें अगर हम देखें अहमद और कार्तिक जो है ये तो लगातार टीम के लिए रन्स बना रहे हैं। इवन हर्षल पटेल और वनिदु भी काफ़ी कैपेबिलिटी रखते हैं रन्स बनाने के लिए। इसके बाद इनके पास हेजलवुड और मोहम्मद सिराज हैं। डेथ ओवर्स गेंदबाजी की अगर हम बात करें तो देख देखिए डेथ ओवर्स में हर्षल पटेल एक फिक्स बॉलर होते हैं जो डेथ में गेंदबाजी करते हैं। अब इनके साथ सिराज और हेजलवुड दोनों डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं, बट टीम जो है वो हेजलवुड को प्रेफर कर रही है और हेजलवुड ज़्यादा बेटर परफॉर्म भी कर रहे हैं। तो ये होंगे डेथ गेंदबाज हर्षल पटेल और जॉस हेजलवुड जो इस टीम के लिए डेथ में गेंदबाजी करेंगे और मोहम्मद सिराज उनको असिस्ट कर सकते हैं। और मिड ओवर्स में वनिंदु हसरंगा डेथ गेंदबाजी करेंगे और मैक्सवेल और शहबाज अहमद आपस में गेंदबाजी करेंगे। कुछ ओवर्स इनके आपस में कट सकते हैं, हो सकता है दो ओवर करें मैक्सवेल, दो ओवर करें अहमद। इसके बाद हम आगे चलते हैं और बात करते हैं आरसीबी की प्लेइंग इलेवन जो मैंने अभी आपको बताई दी। इसमें कुछ चीज़ें जो देखने की हैं वो है हेड टू हेड रिकॉर्ड। जैसे कि मैंने अभी आपको प्लेइंग इलेवन दिखाई, आपको अब देखना है दोनों टीमों के सॉरी आरसीबी की जो टीम है उसमें हेड टू हेड किसका अच्छा है और रिसेंट फॉर्म किसका अच्छा है। रिसेंट फॉर्म डुप्लेसी का अच्छा है और हेड टू हेड भी अच्छा है। आ, अगर हम बात करें अनुज रावत की तो रिसेंट फॉर्म बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और अपोजिशन टीम के खिलाफ एक बार बैटिंग इनकी आ नहीं पाई है। विराट कोहली देखिए अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैच में सिर्फ एक बार चले हैं और रिसेंट फॉर्म इनका खराब चल रहा है, बट एक्सपीरियंस प्लेयर है तो टीम में ले लीजिएगा आप। मैक्सवेल अच्छा कर रहे हैं, अगर देखें तो आखिरी तीन चार मैच बहुत अच्छे गए और हेड टू हेड भी इनका बहुत ज़्यादा अच्छा रहा। ओ डबल पी जो रिकॉर्ड है इसका मतलब होता है अपोजिशन टीम के खिलाफ इस प्लेयर ने कैसा खेला। रिसेंट टू ओल्डेस्ट मैंने रिकॉर्ड को जमाया हुआ है तो इससे आप इसी समझ सकते हैं। ऑल रिकॉर्ड्स में सारे परफॉर्मेंसेज आ जाते हैं, यानी अभी रिसेंट टाइम में जो इनका परफॉर्मेंस है जैसे 96 लगाया था फाफ डुप्लेसिस ने आखिरी मैच में, तो वो मैंने मेंशन करा। उसके पहले आठ रन, आठ रन, सोलह रन, उनतीस रन, पाँच, अठासी, ये इनका लास्ट का रिकॉर्ड आ जाएगा, ठीक है। रिसेंट ओल्डेस्ट जमाया, आप समझ जाएंगे, बहुत बढ़िया तरीके से प्रेजेंटेशन है तो इसको बहुत ध्यान से देखिए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और प्लेयर्स में सुयश प्रभु देसाई ये कुछ खास नहीं कर पा रहे टीम के लिए। शहबाज अहमद अच्छा कर रहे हैं, जैसे कि मैं आपको लगातार बोल रहा हूँ कि शहबाज अहमद और दिनेश कार्तिक विनिंग नॉक्स खेल रहे हैं इस टीम के लिए और दोनों बहुत ज़्यादा रन बना रहे हैं। अगर टीम टॉप ऑर्डर से फ्लॉप भी हो जाती है तो ये लोग बहुत अच्छा करते हैं। फिर इसके बाद अगर आप देखें तो दिनेश कार्तिक का थोड़ा सा बस बैटिंग ऑर्डर डाउन है, जिसके चलते इनको आप लेंगे तो रिस्क हो सकता है, क्योंकि खेल तो बहुत अच्छा रहे बट बैटिंग पोजीशन लगभग सात के आसपास बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। वनिंदु हसरंगा इनके पास ऑप्शन में जो लगातार बहुत बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं, हालांकि लास्ट मैच में विकेटलेस गए, ये पहला मैच था जिसमें ये विकेटलेस गए, वरना आप देखिए लगातार इन्होंने 10-11 मैच तक विकेटें निकाली हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ भी आप इनका रिकॉर्ड देख सकते हैं, कभी इन्होंने फेस नहीं करा एसआरएच को। आगे चले और बात करते हैं हर्षल पटेल की, तो इनका हेड टू हेड बहुत ज़बरदस्त है और रिसेंट फॉर्म भी बहुत शानदार है। कटर्स का काफ़ी अच्छा प्रयोग करते हैं, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं और इवन बैटिंग में भी टीम को सपोर्ट कर सकते हैं। मोहम्मद सिराज का भी देखिए हेड टू हेड काफ़ी अच्छा है बट रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। हेजलवुड का भी हेड टू हेड बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो इस टीम में हर्षल पटेल और हेजलवुड का हेड टू हेड बहुत ही शानदार है। बेंच स्ट्रेंथ में इनके पास करण शर्मा है, जेसन बेरेंड्रॉफ है, चमिंडा मिलिंड है और रजत पाटीदार है। ये देखिए हेड टू हेड बहुत अच्छा है हर्षल पटेल और हेजलवुड का, इसलिए इनको आप ग्रैंड लीग में फर्स्ट बॉलिंग में कप्तान वाइस कप्तान भी कर सकते हैं। आगे चलते हैं और इनकी बेंच स्ट्रेंथ पे थोड़ी सी और नज़र डाल लेते हैं। आप देख सकते हैं महिपाल लोमरार भी इनके पास अवेलेबल हैं। यही मैं बोल रहा हूँ कि टीम जो है अगर फाफ डुप्लेसी तो विराट कोहली से ओपन करवा दे और अनुज रावत को लोमरार से रिप्लेस कर दे तो लोमरार मिड ऑर्डर को भी अच्छा संभाल लेंगे और इवन बॉलिंग ऑप्शन भी टीम को देते हैं। अच्छा खेले थे लास्ट सीजन लोमरार, तो मेरे हिसाब से इनको एक मैच तो मिलना चाहिए। स्टेट आपके सामने इनका देख लीजिएगा। इसके बाद फिन एलन है, Sherfane Rutherford, David Willey, Siddharth Kaul, Akashdeep जो इनकी बेंच स्ट्रेंथ में अवेलेबल हैं। इसके बाद एसआरएच की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो इनकी प्लेइंग इलेवन में भी कोई ज़्यादा चेंज मुझे दिख नहीं रहा है। अभिषेक शर्मा ओपन करेंगे केन विलियमसन के साथ, नंबर तीन पर त्रिपाठी आएंगे, फिर एडन मरकम है, निकलस पूरन है, इसके बाद शशांक सिंह है, जे सुचित है, भुवनेश्वर कुमार है, फिर मार्को जेंसन, उमरान मलिक और टी नटराजन। ये इनकी प्लेइंग इलेवन होगी, जिसमें अगर हम डेथ ओवर्स की बात करें तो मेनली डेथ ओवर्स इनकी टीम से करते हैं टी नटराजन और भुवनेश्वर कुमार। हालांकि कभी कभी उमरान मलिक को उन्नीसवां या बीसवां ओवर भी दे दिया जाता है, जिसमें ये कभी कभी बहुत ज़्यादा विकेट लेके चले जाते हैं। तो इनका मेन डेथ बॉलिंग की अगर हम बात करें तो उसमें भुवनेश्वर कुमार और नटराजन आएंगे, जिसमें भी अगर हम बात करें परफॉर्मेंस वाइज तो नटराजन ने ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंसेस दिए और इवन ज़्यादा विकेटें भी टीम को निकाल के दी हैं डेथ ओवर्स में कंबाइंड बॉलिंग में। और अगर ओपनिंग पेयर की अगर हम बात करें तो अभिषेक शर्मा से उतना एक्सपेक्टेशन मैं नहीं रखता, हालांकि इस साल तो विलियमसन भी कुछ बड़ा नहीं कर पाए, बट विलियमसन फिर भी ज़्यादा बेटर बैट्समैन है, इन पर आप भरोसा कर सकते हैं। फिर यहाँ पे त्रिपाठी, मरक्रम और पूरन तीनों के तीनों अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं। इसके बाद इनकी बैटिंग में उतना दम नहीं है। इनकी बॉलिंग में अगर हम देखें तो नटराजन और भुवनेश्वर काफ़ी अच्छे ऑप्शन होंगे, जिसमें भी मेनली नटराजन जो है वो ज़्यादा बेटर बॉलिंग कर रहे हैं। इसके बाद आगे चलते हैं और स्टैट पे एक बार नजर डालते हैं। विलियमसन का रिसेंट फॉर्म बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, आखिरी चार पांच मैच में शायद एक या दो बार ही चले हैं। उसके अलावा हेड टू हेड इनका ठीक है। अभिषेक शर्मा की बात करें, लास्ट मैच में अच्छा करा, उसके पहले खराब, फिर अच्छा किया, फिर खराब किया, कंसिस्टेंट नहीं है। खेल तो ये भी बहुत अच्छा रहा इस साल, वैसे खराब नहीं खेले, तो आप इनको भी चाहें तो टीम में ले सकते हैं, बट थोड़ा सा रिस्की होंगे। हेड टू हेड इनका बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। राहुल त्रिपाठी की बात करें तो ये बहुत ही शानदार फॉर्म में, अगर लेने अगर आप ले पाएँ तो बिल्कुल राहुल त्रिपाठी को अपनी टीम में लीजिएगा। तीन नंबर पर बैटिंग करने आ रहे हैं और मोस्ट ऑफ द मैचेस में इस साल अच्छा किया और लास्ट साल भी ठीक कर रहे थे, ठीक है। हेड टू हेड इनका उतना अच्छा नहीं है। फिर मरकम आते हैं, मरकम लास्ट दो मैचेस से बहुत ही शानदार नॉक्स खेल रहे हैं, नंबर चार पर बैटिंग कर रहे हैं और इवन बॉलिंग भी कर सकते हैं, हालांकि टीम इनको बॉलिंग में ज़्यादा यूज़ करती नहीं है। इसके बाद हम बात करते हैं बाकी प्लेयर्स की, जिसमें आपको आ, निकलस पूरन दिख रहे हैं, इसके बाद शशांक सिंह दिख रहे हैं, जे सुचित हैं, भुवनेश्वर कुमार और मार्को जेंसन है। निकलस पूरन की अगर हम बात करें तो इनका फॉर्म भी टी ट्वेंटी में वैसे अच्छा ही रहता है, ये हिटर टाइप बैट्समैन है, बट थोड़ा सा डाउन बैटिंग करने आते हैं पाँच पे, बट दिनेश कार्तिक से फिर भी थोड़ा सा बेटर होंगे क्योंकि दिनेश कार्तिक को टीम छः या सात पे बैटिंग करा रही है और वहीं निकलस पूरन को नंबर पाँच के आसपास बैटिंग कराई जा रही है। दोनों ही टीम के लिए अपनी विकेट कीपिंग भी करते हैं। फिर शशांक सिंह है, कोई खास परफॉर्मेंसेज नहीं है, मोस्ट ऑफ द मैच में बैटिंग भी नहीं आ पाती। फिर जे सुचित आ जाते हैं जो स्पिन बॉलिंग करते हैं, लास्ट दो मैचेस से थोड़ी बहुत विकेटें ली हुई हैं। भुवनेश्वर कुमार, मार्को जेंसन का अगर हम देखें रिसेंट फॉर्म अच्छा है भुवनेश्वर का, स्पेशली मार्को जेंसन का उतना अच्छा फॉर्म नहीं दिख रहा है। फिर यहाँ पे टी नटराजन आ जाते हैं जिनका फॉर्म तो बहुत ही शानदार है। अगर आप इनके दस बारह मैच उठा के देखें लास्ट के तो हर मैच में विकेट है, ऐसा कोई मैच नहीं है जिसमें इनको विकेट ना मिली हो। और उमरान मलिक की अगर हम बात करें तो इनका फॉर्म भी बहुत शानदार चल रहा है, मोस्ट ऑफ द मैचेस में इनको विकेटें मिली हैं। अगर हम बात करें बेंच स्ट्रेंथ की तो इनकी बेंच स्ट्रेंथ पे आप एक बार नजर डाल लीजिए, जिसमें विष्णु विनोद है, प्रियम गर्ग, कार्तिक त्यागी हैं, और सौरभ दुबे हैं। तो इनको जरा सा आप थोड़ा सा देख लीजिए, अगर इनमें से कोई प्लेयर लाइनअप में खेल जाता है तो एटलीस्ट आपके पास स्टैट होना चाहिए। वॉशिंगटन सुंदर का भी मैं सुन रहा हूँ कि न्यूज़ में आ रहा है कि ये इस मैच को खेल सकते हैं। अगर खेलेंगे तो सामने वाली टीम के कुछ लेफ्ट हैंडर्स हैं जिनके खिलाफ ये बॉलिंग भी करेंगे और बैटिंग बैकअप भी टीम को अच्छा खासा देते हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं और डेथ ओवर्स की बात करते हैं। तो आरसीबी की तरफ से आपको बता ही चुका हूँ, हर्षल पटेल इनके मेन डेथ बॉलर हैं और इनके साथ हेजलवुड ही आपको डेथ में गेंदबाजी करते दिखेंगे। हालांकि कभी कभी मोहम्मद सिराज को भी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी मिल जाती है। एसआरएच की वहीं हम बात करें तो उमरान मलिक, भुवनेश्वर और टी नटराजन में इनकी main death bowler Bhuvneshwar Kumar और नटराजन होंगे। उमरान मलिक को कभी कभी उन्नीसवां या बीसवां ओवर दे दिया जाता है। इसके बाद हम टीमों की बात कर लेते हैं, बट उससे पहले अगर आपने हमें टेलीग्राम पे फॉलो नहीं करा तो फॉलो कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर, जिस पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। पचपन हज़ार के आसपास उस पर सब्सक्राइबर हैं और साथ ही साथ अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा तो अड़तीस हज़ार से ऊपर वहाँ पे हमारे सब्सक्राइबर हैं, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे अगर आपको कोई दिक्कत समस्या होती है फैंटेसी साइट से रिलेटेड तो आप वहाँ पे हमसे पूछताछ कर सकते हैं, वहाँ पे हम आपकी जो क्वेरी है उसको सॉल्व करा देते हैं। ठीक है, इसके बाद हम टीम आपको बता देते हैं इस मैच में मेरी क्या टीम्स होने वाली हैं। सबसे पहले मैं आपको अपनी स्मॉल लीग की टीम बता देता हूँ। स्मॉल लीग की टीम में मैंने कैप्टन मैक्सवेल को करा है, वाइस कैप्टन अभी फिलहाल के लिए फाफ डुप्लेसिस को करा है फॉर्म को देखते हुए। निकलस पूरन क्योंकि बैटिंग में थोड़ा सा अप आ रहे हैं, इनको मैंने टीम में सजेस्ट किया। इसके बाद मैंने विराट कोहली और विलियमसन को टीम में लिया। ऑलराउंडर सेक्शन से एडन मरकम को लिया। मेरे पास क्रेडिट का थोड़ा इशू है Fan2play एप्लीकेशन पे, जिसके चलते मैं त्रिपाठी को ना लेकर मरकम को ले रहा हूँ। त्रिपाठी नंबर तीन पे आते हैं, मरकम नंबर चार पे आते हैं, बट कभी कभी नंबर पाँच पे भी मरकम को भेज दिया जाता है, तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन आपके लिए त्रिपाठी हो सकते हैं। फिर बॉलिंग सेक्शन में मैंने भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन को लिया है, वनिंदु हसरंगा, जॉस हेजलवुड और हर्षल पटेल को लिया है। ये मेरी होगी स्मॉल लीग की टीम। थोड़ा सा क्रेडिट का इशू है, वरना मैं मरकम की जगह पे त्रिपाठी को ले लेता। अब मैंने ग्रैंड लीग की भी एक दो टीम्स बनाई है। अब ग्रैंड लीग की टीम्स में मैंने क्या करा है, मैंने दिनेश कार्तिक को टीम में लिया इनके फॉर्म की वजह से। हालांकि बैटिंग पोजीशन काफ़ी ज़्यादा डाउन है, बट फिर भी ट्राई करना बनता है। जिस प्लेयर का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा हो एक आध टीम में आप उसको भी ट्राई कर लीजिए, बहुत बुरे ऑप्शन नहीं है। इसके बाद मैंने क्या करा है, यहाँ पे मैंने त्रिपाठी को भी टीम में ले लिया, मैंने मरकम को हटा दिया। मेरे पास यहाँ पे क्रेडिट का फिर इशू नहीं था। दिनेश कार्तिक ने मैंने काफ़ी क्रेडिट जो है सेव कर दिए, जिसके चलते मैं मरकम की जगह पे त्रिपाठी को ले पाया। बस यही मेरी टीम में चेंज था। और अगर हम देखें बाकी टीम तो मेरी लगभग वही है, सेम ही है। ठीक है, इसके बाद हम बात कर लेते हैं लास्ट टीम की, टीम थ्री की। टीम थ्री में मैंने क्या करा, मैं निकलस पूरन के साथ ही जा रहा हूँ। मैंने मरकम को हटा के त्रिपाठी को ले लिया और इसके अलावा मैंने क्या करा है, मैंने यहाँ पे भुवनेश्वर को हटा के मैंने ले लिया है उमरान मलिक को। बस ये मैंने एक चेंज करा है, दो चेंज करे, मरकम की जगह पे त्रिपाठी आ गए और भुवनेश्वर की जगह पे उमरान मलिक आ गए, क्योंकि भुवनेश्वर का भी कभी कभी परफॉर्मेंस थोड़ा सा एवरेज ही रह जा रहा है और कभी कभी उमरान मलिक डेथ ओवर्स में आके बहुत सारी विकेटें ले जा रहे हैं। सो ग्रैंड लीग्स में आप ऐसे मल्टीपल कॉम्बिनेशन को ट्राई कीजिए। अगर आप बड़ा विन करना चाहते हैं तो ग्रैंड लीग्स वगैरह विन करना चाहते हैं तो आप मेरे हिसाब से इन स्ट्रेटजीज को अपनाइए। एक एक दो दो प्लेयर्स को चेंज करिए, ज़्यादा चेंजेस भी मत करिए। इवन कप्तानी वाइस कप्तानी में अगर हम देखें तो आप वाइस कप्तानी को थोड़ा सा शिफ्ट कर सकते हैं। अगर आप भरोसा करते हैं विलियमसन पे तो आप इनको भी कुछ टीम्स में एज अ कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कीजिएगा। ग्रैंड लीग्स में ये अच्छा कर सकते हैं। ठीक है, वैसे भी ये वेन्यू बैटिंग के लिए बहुत हेल्पफुल है, तो कोई भी अच्छा बल्लेबाज जिसके पास एक्सपीरियंस है, जैसे विराट कोहली हो गए, विलियमसन हो गए, किसी भी दिन अच्छा नॉक खेल सकते हैं। सो ग्रैंड लीग्स में आप मल्टीपल कप्तानी वाइस कप्तानी भी चेंज करिए और एक एक दो दो प्लेयर्स को अपनी टीम में चेंज करिए। तो ये मेरी Fan2play की टीम रहने वाली है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, Fan2play पे
तीसरा लीडर बोर्ड जो है वो शुरू हो रहा है, तो आप उस लीडर बोर्ड में ज़रूर पार्टिसिपेट करिएगा। Fan2play के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया Fan2play एप्लीकेशन का, जिस, जिसका रेफर कोड एफ एक्स है, एफ एक्स कोड लगा के आपको साइन अप करना है Fan2play एप्लीकेशन पे, और वहाँ पे लीडर बोर्ड खेल के आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप वगैरह जा सकते हैं। और इसके अलावा आपको आईफोन वगैरह की गिव अवे भी वहाँ पे मिलते रहते हैं। सो गाइस वीडियो को हम करते हैं खत्म। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इसको आप जो है लाइक कर दीजिए, अपना प्यार दीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।